नेक्षम है हिपनोटिक्स हिपनोटिक्स क्या होता है जो हिपनो टर्म है ये ग्रीक टर्म है और हिपनो का मतलब होता स्लीप तो कोई भी ऐसी मेर्सिन जो आपके स्लीप को इंड्यूस करे या आपके स्लीप को इंप्रूब करे बेटर करे वो hypnotics बोलते हैं या hypnotics की category में आएगी तो हम लोग कुछ दमाया देखेंगे category wise उसके action को पढ़ेंगे मुशली हम लोग देखते हैं कि opium ऐसा कोई भी patient जिसमें snoring बहुत जादा हो खराटे बहुत जादा लेता हो और नीद उसकी ना पूरी हो या उसको ऐसा लगे कि नीद बहुत कम आती हमको या नीद पूरी नहीं होती है और साथ में खराटे लेता हो आपको आहाँ पे opium देंगे mostly 200 में चलाएंगे आप उसको weekly next medicine हम लोग देखते हैं passive flora passive flora एक बहुत अच्छी remedy है especially ऐसे patient को जिसमें hypertension हो या अस्थमा हो और ऐसे patient जिसमें hypertension या अस्थमा हो और उनको नीद ना आती हो तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे अगर passive flora देते हैं तो यह problem भी सही होगी उसका BP भी normal होगा और साथ में उसको नीद भी बहुत अच्छी आएगी एक medicine देखते हैं हम लोग PCDIA साथ में कालिफ हॉस दो यह ऐसी medicine है इनको नीद नहीं आती मोशली stress and tension की वज़े से stress and tension इसकी वज़े हैं जिसकी वज़े से इन दो medicines को नीद नहीं आती तो अगर आप यह medicine देते हैं इन मेंसे कोई एक कालिफ हॉसी देते हैं तो ऐसे पैसे जो इसको stress and tension की वज़े से नीद नहीं आती उनको नीद अच्छी आती है अगर किसी को unrefreshing नीद आती है या उसको नीद नहीं पूरी होती है उसको सोने के बाद भी लगे कि नीद नहीं पूरी हुई या वो बहतर तरीके से नहीं सोया तो आप ऐसे पैसेंट को अलफा अलफा देंगे कोई भी ऐसा पेसेंट एवीना सटाइबा कोई ऐसा पेसेंट जिसकी sexual activity बहुत जादा हो और उस activity की वज़े से नीद ना है तो वहां पर आप एवीना सटाइबा देखेंगे देंगे मुश्टली देखते हैं हम लोग की एवीना सटाइबा मुश्टी ओल्ड डेस क ना की remedy है तो यहां पर उसका एक्षा होता है एलोपैथी में जणरली दो तर्म याद रखेंगे पैम जहां पर पैम जुड़ा हो और क्वेनलोन उड़ंगे ना हीपनोटिक के आते हैं जैसे हम लोग देखते हैं डाजी पैम सबसे जो कॉमन लोपैथी में यूज की जाने वाली दवाय है नाइट्राजीप ai या दखाएंगे सबमें देखेंगे पेम जुडम होगा तो यह स्लीप को अंड्यूस करती है हीपनोटिक रग्स होती है एक हाता टर्म क्योली में मैं आप देखेंगे permite українえる को फ्सारा के अंदर ही आएगा दूसरा आप और देखेंगे मेथा क्योखिन तो जहां पर भी क्लोन जूड़ा हो पैंड पर वह ऐसी दमाएं इस कटेग्री कि होती हैं वह आपके सुन्द करेंगी आपके सीलीव को बेहतर करेंगी आपको नीद अच्छी आएगी देखेंगे साइलो गौग पहले बता था, Gawk का मतलब होता Ann kannstdep ने कोई शीज बढ़ जाना Sasilo का मतलब होता saliva ऐसी medicine ये ऐसी चीजनी z Nearly Salivation को बढ़ा दें वो S retainingogog कहलाती है तो हम लोग medicine पढ़ेंगे Bo extra treatment ये इस medicine में Samilay Nakah तो कोई भी medicine जिसमे équery innovation बहुत जाद हो उसको साइलोग आख बोलते हैं, इसमें कुछ मेडिसिन्स हम लोग देखेंगे, इपी कॉप, इपी कॉप में कोई भी प्रॉब्लम आप देखेंगे, तो उसके हर प्रॉब्लम के साथ उसका नौजीशन और उसका सलायवेशन बहुत ज़ादा हो जाना, तो नौजीशन प्लस स्लाइवेशन यह दोनों चीज़ें बहुत जादा हो जाना वहां पर इंडिकेट करती है इस रेम्डी कोईपी को दूसरी मेडिसिन पढ़ते हैं हम लोग मर्कूरियस मर्कूरियस में भी सेम कंडिशन हम लोग देखें उसमें भी क्या को होता है नॉर्मल स्लाइवेशन बहु परदस बर्निंग होती है और उसका साथ में उस बर्निंग के साथ उसका सलाइवेशन भी बहुत जादा होता है तो आयरिस वर्सकोलर में जी आईटी के साथ बर्निंग और साथ में सलाइवेशन बहुत जादा इपी कॉक में नौजिया के साथ सलाइवेशन बहुत जादा ह fatty, flavvy, fair, यह सारे चीज़े match करनी चीज़, साथ में इसका stool बहुत hard होता है, इसको constipation होता है, साथ में इसके साथ इसको क्या होगा, salivation बहुत जादा होगा, तो ऐसी medicine में आप देखेंगे, यह सब चीज़े हम लोग देखते हैं, निक्स। निक्स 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 तर्म पढ़ेंगे वो इसी से related ही है बहुत important ही है V7CINS समलग पढ़ते हैं यह इसकिन से related तर्म है V7CINS वेसिकल से बना है V7C और गाईनस फार्मेशन ठीक है आईसा कोई भी मेटसिन जो वेसिकल के फार्मेशन को रो के वह एंटी विसकैंस मेडिसिन होती है या विसकैंस का मतलब साइक्ली और फार्मीशन आप जबसे ज़्यादा यह निकलते बरशात में यह इसे जलने के बाद फपोले पड़ जाते हैं पानी से तो वह विसाइक्ल होता है अगर पानी से भर्राइव दाने होते तो मेजिरियम में भी सेम चीज आप देखेंगे आर्टी की तरह इसकीन पर ही जगह जगह पर फफोले पर जाते हैं दाने निकल जाते हैं तो वेसकेंड की तरह ही काम करती है तिसी मेडसिन आती है आपकी क्रोटांटी यह भी वेसाइकल की बहुत अच्छी रेमडी है सबसे पहले आप चूज करेंगे आर्टी देन मिजिरियम उसके बाद देना आती है क्रोटांटी इस टमक से आपके इसीड के सिक्रीशन को बढ़ा दे इसीड के सिक्रीशन को बढ़ा दे तो जनरली जो हम लोग मेडसिन आया है यहां पर कि आरिस वर्सिकोलर बर्निंग इसका की नोट है माउस से लेके एनस तक तो आरिस वर्सिकोलर ऐसे कंडिशन में बहुत अच्छा काम करेंगी इस एसीड के सिक्रीशन को कम करेंगे जिसकी वजए से बर्निंग जो है यह कम होती है नेक्स हम लोग मेडसिन तो आप के अंदर यह चीज है कि आप चीजों को यूज करना जानते है तो किसी मेडसिन का साइड इफेक्ट है कॉंस्टीपेशन तो उसी मेडसिन को हम यूज कर सकते हैं उसके साइड इफेक्ट को डाय्रिया में या में अगर किसी को डाइरिया बहुत जढ़ा हो राए उस चाहिं हमको पता है कि उसका कॉपरैसट थीच हगी है ठीक हो जाता है अगर किसी 사ट एफट डाइरिया हैAh तो सी मैसिन को हम कॉपर्जिटेया थीच हो जाता है तो ये Ruskinmani, इसका ये मतलब होता है, कोई भी ऐसी met scene, जो congestion and readiness of the skin कज करें Skin की भी term है, जहां पे आपको skin में congestion दिखें, congestion होगा तो आपको redness देखेंगा ही दिखेंगा Con zrob thinking AND redness देखेंगे, वा youbri face agent होती में पर जो मैत सिंगू